आपका आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप सभी की डिमांड से कि सर कंपनी का पूरा कच्चा चिट्ठा कहाँ से निकाले। कोई भी अगर आप स्टॉक ले रहे हो तो उसका आप टेक्निकल एनालिसिस करते हो, फंडामेंटली एनालिसिस करते हो। टेक्निकल एनालिसिस तो दोस्तों जैसे ये आपको चार्ट दिख रहा है आईजीएल का, ऐसे हो जाता है टेक्निकल एनालिसिस। तो ये इंडिकेटर वगैरह बहुत सारी चीज़ें इसमें कैंडल स्टिक पैटर्न वगैरह देखने होते हैं, लेकिन फंडामेंटली एनालिसिस भी दोस्तों बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, खासकर शॉर्ट टर्म, मिड टर्म या लॉन्ग टर्म के लिए आप अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो फंडामेंटली एनालिसिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने के लिए। अब फंडामेंटली एनालिसिस बहुत सारे लोग करते तो हैं, लेकिन उनको आधी अधूरी जानकारी कुछ कहीं से देखेंगे, कुछ कहीं से देखेंगे, तो उनको अच्छे से वो जानकारी नहीं मिल पाती, अच्छे से फंडामेंटली एनालिसिस नहीं कर पाते हैं। दूसरी बात, जो मैं आपको यहाँ पे एप्लीकेशन बताऊंगा, वेबसाइट बताऊंगा, उसके ऊपर जाकर आप पूरी कंपनी का पूरा कच्चा चिट्ठा निकाल सकते हो। भाई कंपनी को कितना प्रॉफिट हुआ है, कितनी इसको लॉस है, कितना इसके ऊपर कर्जा है, सबसे बड़ी बात कौन-कौन से बिग बुल जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर हैं, किसकी कितनी होल्डिंग है किस कंपनी के अंदर, मतलब टोटली सब कुछ देख सकते हो। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए मैंने आपको बताया क्या है। अब दोस्तों चल दिए चलते हैं, मैं आपको ले चलता हूं। आपको करना क्या होगा, सिंपली आपको फायरफॉक्स या कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और सर्च बार में आपको लिखना है stockedge, S T O C K E D G E, ये stockedge लिखना है और इसके ऊपर आपने इंटर मार देना, क्लिक कर देना। ठीक है, ये दोस्तों देखिए आप सबसे पहले आपको दिख रही है W W W stockedge dot com, इसके ऊपर आपने क्लिक कर लेना। सिंपली क्लिक करने के बाद दोस्तों ये इनकी वेबसाइट ओपन हो गई है। वेबसाइट ओपन होने के बाद आपको एक ये इनका डैशबोर्ड दिख रहा होगा कि भाई क्या क्या हम प्रोवाइड कर रहे हैं। पहली बात तो दोस्तों मैं किसी भी चीज़ का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, मैं खुले में बोल रहा हूँ वीडियो में, कोई पैसा मैंने किसी से नहीं लिया, ना किसी वेबसाइट वालों से। मैं जो तारी-, काबिले तारीफ काम कर रहा हूँ उसकी ही मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। ये बिल्कुल फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप पूरी कंपनी का कच्चा चिट्ठा निकाल के देख सकते हो। ठीक है, तो चलिए हम आगे चलते हैं। ये stockedge की एप्लीकेशन भी आपको मिल जाएगी, एंड्रॉयड मोबाइल ऐप में, आईओएस में मिल जाएगी और वेबसाइट पर भी आप जा सकते हो, और पीसी के लिए भी आपको एक एप्लीकेशन मिल जाएगी। तो हमने डायरेक्ट गूगल पे सर्च किया, ये इनका डैशबोर्ड आया। अब देखिए दोस्तों आपको कुछ चीज़ें इसमें दिख रही होंगी। निफ्टी है, इसको उपयोग कैसे करते हैं मैं आपको ये बताता हूँ। निफ्टी सेंसेक्स है, एफ आई आई इसका कैश कितना, मतलब उन्होंने एक दिन में कितना बेचा है, नेट क्वांटिटी कितनी बाय की है, कितनी सेल की है, निफ्टी फिफ्टी का दिखा दिया है। ठीक है, आपको इसका प्रीमियम वो लेने की जरूरत नहीं है, फ्री में ही आपको सारी जानकारी मिल जाएंगी। देखिए न्यूज़ एंड अपडेट क्या एक्सप्लोरर में दिखा रहा है, न्यूज़ एंड अपडेट क्या स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, डी आईज एफ आईज की एक्टिविटी क्या है, इंडिकेट क्या कर रहा है, डील्स क्या क्या हुई है, सेक्टर कौन कौन से हैं, स्टॉक कौन कौन से आपने सर्च किए हैं, आईपीओ कौन कौन से आगे आने वाले समय, मतलब टोटली मिल जाएगा आपको। स्टॉक मार्केट में जो बंदा काम कर रहा है ना उसके लिए वेबसाइट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है जानना।
टेक्निकल एनालिसिस करने के लिए भी, फंडामेंटली एनालिसिस करने के लिए भी, ठीक है, क्योंकि हमको भी तो पता होना चाहिए जो हमारे देश के या फिर दूसरे देश के बड़े-बड़े इन्वेस्टर हैं, बिग बुल हैं, वो कहाँ पे मतलब इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, कौन से स्टॉक से पैसे निकाल रहे हैं, कौन से में डाल रहे हैं, सब कुछ आपको पता लग जाएगा। अब देख, दोस्तों देखिए, आपको अगर किसी स्टॉक के बारे में जानना है तो आपको जो ये सर्च का ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर लिखे, जैसे आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के बारे में हमको जानना है, आईडीएफसी, जैसे ही आईडीएफसी लिखोगे, दो कंपनी है, एक आईडीएफसी लिमिटेड है, एक आईडीएफसी फर्स्ट बैंक है। तो पहले पर आपने क्लिक किया क्योंकि हमको इसके बारे में जानना है। ये दोस्तों इसका चार्ट दिखा रहा है वन डे का, करंट मार्केट प्राइस इकतालीस रुपये सत्तर पैसे चला हुआ है बीएसई का। एनएससी पे क्लिक करोगे तो एनएससी का दिख जाएगा, मोस्टली एनएससी में ही करते हैं। वन वीक का चार्ट देख सकते हो, मंथ का देख सकते हो, थ्री मंथ का देख सकते हो, ऐसे करके आप दस साल तक का चार्ट इसका देख सकते हो। दस साल में इसका हाई था तिरासी रुपये चालीस पैसे और दस साल में इसका लो था सत्रह रुपये पैंसठ पैसे। ऐसे ही आप देख सकते हो, कोई भी किसी भी वन डे का वन वीक का कोई भी लगा के आप देख सकते हो। अब आ गया दोस्तों ओवरव्यू में, सेक्टर बैंकिंग का है, इंडस्ट्री प्राइवेट बैंक है, मार्केट कैप पच्चीस हज़ार नौ सौ सत्ताईस करोड़ का है। परफॉर्मेंस कितनी है, वन डे का रिटर्न पाँच परसेंट है, वन वीक का रिटर्न चार पॉइंट आठ परसेंट है, वन मंथ का रिटर्न नेगेटिव एक परसेंट है, सिक्स मंथ का नेगेटिव है, वन ईयर का नेगेटिव है, टू ईयर का एक सौ दो पॉइंट चार परसेंट पॉजिटिव है, पाँच साल का उनतीस पॉइंट सात परसेंट नेगेटिव है। ये इसका पूरा डेटा आ गया। ये आ गया दोस्तों प्राइस से रिलेटेड। अब जब आप ये डिलीवरी पे क्वांटिटी पे क्लिक करोगे ना, डिलीवरी पे ये आपने क्लिक किया, एनएससी बीएसई बोथ, या आप एनएससी में देख सकते हो, बीएसई में देख सकते हो, दोनों में ये क्लिक करते दोनों में दिख जाएगा। डेली, वीकली, मंथली। भाई ये जो डार्क ब्लू है इसका मतलब तो ये जो पूरी लाइनिंग है ना सैंतीस पॉइंट छः परसेंट जो आपको दिखा रहा है, ये दिखा रहा है दोस्तों इतनी डिलीवरेबल क्वांटिटी कितनी है। जो डार्क ब्लू दिख रहा है ये तो लोगों ने लेके रख ली है, बेचा नहीं है। और जो पूरी लाइन है सैंतीस पॉइंट छः परसेंट ये है, यानी कि टोटल दस लाख, ये जो जितना भी आपको दिख रहा है ना, मैं आप काउंटिंग कर लेना, इसके सैंतीस पॉइंट छः परसेंट इतना टोटल ट्रेडिंग हुई है। उनमें से जो ब्लू डायरेक्ट लाइन है ये आप होल्डिंग कर ली गई है, ठीक है, डिलीवर हो गई है क्वांटिटी। अब वीकली में जाओगे तो वीकली में दिखाएगा भाई डिलीवरेबल क्वांटिटी कितनी है इस हफ्ते में, एक हफ्ते की। मंथली में जाओगे तो मंथली की दिखाएगा अप्रैल में कितनी डिलीवरेबल क्वांटिटी है, मार्च में कितनी हुई है, फरवरी में कितनी घटी बढ़ी, सब कुछ दिखाएगा ये, ठीक है, बोथ का एनएससी बीएसई बोथ। अब आ गया दोस्तों अपडेट में, अपडेट में दिखाएगा दोस्तों न्यूज़ क्या क्या आई है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक से रिलेटेड, क्या क्या न्यूज़ आई हुई है, अनाउंसमेंट क्या क्या की है एनएससी बीएसई दोनों में आप देख सकते हो क्या क्या इस बैंक ने अनाउंसमेंट की है, डिविडेंड्स वगैरह टोटली सब कुछ क्या क्या अनाउंसमेंट है, कॉर्पोरेशन एक्शन क्या क्या है और फीड्स क्या क्या है, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो। अब आ गई एज रिपोर्ट। एज रिपोर्ट में क्या होता है कि जो stockedge है वेबसाइट खुद का डेटा बनाकर कि भाई किस बैंक में कौन से टॉप के टेन प्राइवेट बैंक हैं, ये देखिए अट्ठाईस मार्च की डेट वाइज लिखा हुआ है, अट्ठाईस मार्च की एक डेटा इन्होंने शो किया, टॉप टेन प्राइवेट Sector bank with high net interest margin in quarter three. ये रिजल्ट आपके साथ उन्होंने बताया कि भाई कौन सा टॉप टेन कौन से प्राइवेट सेक्टर के, मतलब ये इनका खुद का डेटा ही है, इतना काम का नहीं है। अब आगे दोस्तों टेक्निकल में, ठीक है, किसका किस कौन से दिन में कितना परसेंट इन्होंने रिटर्न दिया, एनएसई बीएसई आप दोनों का देख सकते हो। लेवल कौन कौन से हैं भाई, एलटीपी क्या चला हुआ है ये देख सकते हो, पाइवेट पॉइंट पे क्या आप देख सकते हो, ईएमए का क्या सपोर्ट है, बीस दिन की ईएमए पैंतालीस पॉइंट सात परसेंट घटा बढ़ा सब कुछ इसमें दिख जाएगा। ये भी इतना काम का नहीं है। इंडिकेटर क्या बोल रहा है, ये काम का है दोस्तों, एनएसई बीएसई आप सेलेक्ट कर सकते हो। भाई आरएसआई क्या है, न्यूट्रल चला हुआ है, कमोडिटी चैनल इंडेक्स न्यूट्रल चला हुआ है, स्टैंडर्ड डाइवर्सन एनए न्यूट्रल चला हुआ है, रेट ऑफ चेंज पॉजिटिव है, एमएसीडी नेगेटिव है, एडीएक्स ट्रेडिंग है, एटीआर एनए है, स्टॉकस्टिक परसेंट के है, न्यूट्रल है। ये बाकी की तो काम की नहीं है, दो चार काम की होती है, इन्हीं को आपको याद करना चाहिए। ये होगा इसका टेक्निकल। अब आगे दोस्तों फंडामेंटली एनालिसिस। फंडामेंटली एनालिसिस बहुत ज़्यादा जरूरी होता है दोस्तों किसी भी स्टॉक के long term, short term, mid term, swing trade करने के लिए। तो सेक्टर कौन सा है, बैंकिंग सेक्टर है। इंडस्ट्री क्या है, प्राइवेट बैंक है। वेबसाइट क्या है इस बैंक की, I D F C first dot com website. इस पर जाकर आप बैंकिंग का कुछ भी देख सकते हो, क्या लोन वगैरह, इंटरेस्ट रेट वगैरह सब कुछ देख सकते हो। प्राइस क्या चला हुआ है, करंट मार्केट प्राइस, मार्केट के पच्चीस हज़ार नौ सौ सत्ताईस करोड़ की है। फाइनेंशियल इंडिकेशन क्या बोल रहे हैं, पी रेशो क्या है, पीबी रेशो क्या है, बुक प्राइस वैल्यू क्या है, प्राइस टू बुक वैल्यू क्या है, बुक वैल्यू प्लस शेयर की कितनी है, डिविडेंड यील्ड कितनी है, नंबर ऑफ शेयर सब्सक्राइब कितने हैं, टोटल मार्केट में कितने शेयर पड़े हैं कंपनी के। ये हो गया दोस्तों फंडामेंटली एनालिसिस का ओवरव्यू। अब आ गए दोस्तों रिजल्ट के ऊपर। इस पे जब आप रिजल्ट करो, क्वार्टरली आ गया, हाफ ईयरली आ गया, एनुअल आ गया, ये सारे आप रिजल्ट देख सकते हो। भाई इंटरेस्ट रेट से कितना रन किया है कंपनी ने, ठीक है, टोटल इंटरेस्ट रेट से कितना रन किया है, नेट इंटरेस्ट रेट की इनकम कितनी हुई है कंपनी की, देखिए बढ़ती जा रही है। पहले थी 2020-12 में थी अठारह सौ तिरानवे, फिर हुई उन्नीस सौ इकसठ, इक्कीस सौ पचासी, बाईस सौ बहत्तर और अब चली हुई है पच्चीस सौ अस्सी, यानी कि बहुत अच्छी चली हुई है, लगातार बढ़ रही है। इनकम ऑफ इन Investment, ये टोटली आपको इसका डेटा दिख जाएगा भाई, कितने परसेंट इनकी इनकम हुई है भाई। देखिए देखिए ये घटी हुई है इनकम इनकी, आप पूरी बैलेंस शीट देख सकते हो इसकी, रिजल्ट वगैरह, पीएटी देख सकते हो, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना इनको हुआ, जैसे पहले हुआ था 127, फिर 136 करोड़ का, ये डाटा करोड़ में मिलेगा दोस्तों आपको, माइनस छः सौ इक्कीस करोड़ का हो गया। अब दोस्तों नब-, दो सौ नब्बे पॉइंट इक्कीस करोड़ का इनको प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हुआ है। नेट प्रॉफिट इनको कितना हुआ है, जो नेट प्रॉफिट दिखा दो सौ नब्बे पॉइंट इक्कीस करोड़ इनको हुआ है। मतलब टोटली आप बैलेंस शीट देख सकते हो कंपनी की। रिजल्ट ये आए हुए हैं, आप इसको हाफ ईयरली देख सकते हो, एनुअल देख सकते हो, कितना क्या कुछ है। रेशियो टोटली आप रेशियो देख सकते हो भाई, इनकी क्या रेशियो रही है, पाँच साल की इतनी रेशियो रही है, दो हज़ार सत्रह तीन, दो हज़ार अठारह तीन, दो हज़ार उन्नीस तीन, दो हज़ार इक्कीस तीन, ये दिखा रहा है तीसरा महीना दो हज़ार इक्कीस का। टोटली आप इनकी रेशियो देख सकते हो निकाल करके, ठीक है।
अब आ गया दोस्तों फाइनेंशियल। फाइनेंशियल में जाए आपके बैलेंस शीट आपको दिख जाएगी, कंपनी की पूरी बैलेंस शीट आपको दिख रहे दिख जाएगी भाई किसको किस टाइम पे इनकी मार्केट कैप कितनी थी, इस साल में इनकी मार्केट कैप कितनी थी, घटी है बढ़ी है, ठीक है। बैलेंस शीट आपको टोटली दिख जाएगी। एसेट फंड कितने हैं, ठीक है, टोटल liabilities कितनी है, टोटल कंपनी के ऊपर कर्जा कितना है, टोटल कंपनी को लोन कितना देना है, टोटल एसेट कंपनी की कितनी है, घट रही घट रही है या फिर बढ़ रही है, टोटली दिख जाएगा आपको डेटा दोस्तों बैलेंस शीट का। प्रॉफिट एंड लॉस का दिख गया भाई, ये हम Fundamental Analysis में भी सीख चुके हैं कितना प्रॉफिट हुआ है, कितनी इनकम हुई है बैंक को, इंटरेस्ट रेट से लगा लो या फिर अदर्स जितने भी इनकम सोर्स होते हैं बैंकिंग सेक्टर के, उनसे कितना प्रॉफिट हुआ है, कितना लॉस हुआ है, ठीक है। कैश फ्लो कितना है, कितना कैश फ्लो है कंपनी का, ठीक है भाई, कितने क्वांटिटीज में ट्रेड हो रहे, कितना कैश आ रहा है बैंकिंग में, कितना कैश जा रहा है इस कंपनी के अंदर, टोटली ये दिख जाएगा। अब आ गया दोस्तों शेयर होल्डिंग। <coughs> शेयर होल्डिंग में दिखाएगा भाई प्रमोटर के पास कितने परसेंट होल्डिंग है, चालीस परसेंट थी, उनतालीस पॉइंट अट्ठानवे हुई, छत्तीस पॉइंट छप्पन हुई, छत्तीस पॉइंट बावन हुई, छत्तीस पॉइंट इक्यावन अभी चली हुई है प्रमोटर होल्डिंग। पब्लिक के पास कितने हैं, एफ I F P I के पास कितनी होल्डिंग पड़ी है, डी आईज के पास कितनी होल्डिंग पड़ी है, नॉन इंस्टीट्यूशनल के पास कितनी होल्डिंग पड़ी है, डिपॉजिटरी रिसिप्ट के पास कितनी है, जीरो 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 दिखा रहा है। प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे ये परसेंट प्लेज दिखा है, यानी कि प्रमोटर ने कितनी होल्डिंग को प्लेज यानी कि गिरवी रखा हुआ है, वो जीरो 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 है, ठीक है। शेयर होल्डर दिखाएगा आपको, नंबर ऑफ शेयर यानी कि IDFC financial holding company, ये आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाएगा भाई किसके पास कितने शेयर होल्डर पड़े हुए हैं, कितने किसके पास, जैसे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, भारत के राष्ट्रपति के जो एक चलती है, जो ये इनका पूरा डेटा चलता है, जैसे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी इन्वेस्टमेंट करती है, ये जो फर्म सी होती है ये भी इन्वेस्टमेंट करती है, आईसीआईसीआई है, आदित्य बिरला सन लाइफ, ये टोटली शेयर होल्डर का डेटा दिखाया किसके पास कितने शेयर हैं, कितने बड़े हैं, कितने घटे हैं, ठीक है। बजाज अलायंस है, <clears throat> टोटली दिखाएगा। ये, ये शेयर होल्डर दिख गए, पब्लिक शेयर होल्डिंग दिख जाएगी, पब्लिक नॉन इंस्टीट्यूशनल आपको दिख जाएगी कितनी शेयर होल्डिंग है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको दिख जाएगा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कंपनी के कौन कौन से हैं, ये इसके सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं, ठीक है। अब आगे दोस्तों म्यूचुअल फंड पे, म्यूचुअल फंड की किस कौन से म्यूचुअल फंड की कितनी होल्डिंग पड़ी है, निप्पॉन इंडिया की है, इतनी क्वांटिटी में इन्होंने शेयर बाय किए हुए हैं, चेंज इतना बढ़ाया है, ठीक है, इतने टोटल रुपए की इनकी इन्वेस्टमेंट है। टोटली आप पूरे म्यूचुअल फंड कौन कौन से म्यूचुअल फंड ने कितनी कितनी इन्वेस्टमेंट इस शेयर इस बैंकिंग यानी कि IDFC first bank company के अंदर डाली हुई है, ठीक है। ये म्यूचुअल फंड की होल्डिंग आ गई। अब दोस्तों डॉक्यूमेंट ये भी इतनी काम का नहीं है, कुछ नहीं है, ठीक है। एनुअल रिपोर्ट वगैरह सब कुछ दिखाएगा बैंक की, ये भी इतने काम का नहीं। ऑप्शन चेन आप अगर पढ़ सकते हो तो ऑप्शन चेन देख सकते हो किस स्ट्राइक प्राइस पे कितना मतलब <clears throat> किस स्ट्राइक प्राइस में कितनी वैल्यू लगी हुई है, कौन से स्ट्राइक प्राइस का क्या रेशियो, पीसीआर रेशियो क्या है, कितना स्ट्राइक प्राइस किस रेशियो का चला हुआ है। और जैसे आप लोट बाय करते हो ना भाई, सैंतीस पीई का कितना चला हुआ है, सैंतीस सी की साइड कितने लोग इंटरेस्टेड है, टोटली आपको दिख जाएगा, ठीक है। ये भी इतने कुछ काम का नहीं है, ये टोटली फंडामेंटली हो गया, टेक्निकल हो गया, ये इतने काम का नहीं होता है, ठीक है। अब आगे डील्स क्या क्या की हैं बैंक ने, बल्क डील कौन सी की है, ब्लॉक डील कौन सी की है, इनसाइडर ट्रेडिंग जो भी टोटली इसमें आपको दिख जाएगा। ये सारी डाटा आप दोस्तों देख सकते हो, यानी कि आप stockedge वेबसाइट पर किसी भी कंपनी का पूरा कच्चा चिट्ठा निकाल के देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ, जैसे आप यहाँ पे जाते हो ना प्रीमियम एनालिसिस में, इसमें आपको दिखेगा इन्वेस्टर पोर्टफोलियो हो गया, ठीक है। जब आप इस पे जाओगे ना इन्वेस्टर पोर्टफोलियो में, आपको दिखेगा राकेश झुनझुनवाला एसोसिएट। राकेश झुनझुनवाला की जो कंपनी है the big bull of the Indian market में तिरानवे इन्वेस्टर ऐसे हैं जो इसमें इसके थ्रू इन्वेस्टमेंट करते हैं। ये इंडिविजुअल का है, ये इंस्टीट्यूशनल का है, ठीक है। इंडिविजुअल का हम सबसे ज़्यादा प्रेफर करते थे। अब जब आप इस पर क्लिक करोगे तो इसमें आपको दिखाएगा कि भाई इसकी कौन सी कंपनी में कि शेयर होल्डर पे अब जब आप जाओ, ये तो इंट्रोडक्शन था भाई कौन है राकेश झुनझुनवाला, ठीक है, क्या इनका बिजनेस है। अब हो गया शेयर होल्डिंग, अपाचे लिमिटेड हो गया, स्टार हेल्थ हो गया, मेट्रो ब्रांड्स, ये एनसीसी लिमिटेड हो गया, यानी कि इतने शेयर राकेश झुनझुनवाला के पास अपाचे लिमिटेड के पड़े हैं। इस क्वार्टर में कितना परसेंटेज चेंज हुआ है, कितना नहीं हुआ है, ये टोटली आपको डेटा दिख जाएगा। ये तो राकेश झुनझुनवाला जी का था भाई, राकेश झुनझुनवाला जी ने कौन से शेयर में कितना इन्वेस्टमेंट किया। आर राधाकृष्ण दमानी का आप देख सकते हो, डोली खन्ना एंड एसोसिएट, ऐसे आप जो ये इंडिविजुअल इन्वेस्टर ना जिनको हम बिग बुल बोलते हैं, जो हजारों करोड़ों में डील करते हैं, इन कंपनी का जब आप किसी के ऊपर भी आप क्लिक करोगे ना तो आपको सब कुछ दिखा देगा कि भाई आप लॉगिन कर लेना गूगल साइन इन से, तो आपको और अच्छे से सब कुछ आपके ऑप्शन जो इन ओपन हो जाएंगे, ठीक है। तो ये ऐसा कुछ था। बहुत सारे लोगों को दिक्कत आए म्यूचुअल फंड में जब आप जाओगे तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड का टोटली डेटा दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आईपीओ दिख जाएगा, आईपीओ पे जब आप ओके करोगे तो भाई ऑन गोइंग आईपीओ कौन सा है, अपकमिंग आईपीओ कौन सा है, लिस्टेड कौन सा कंपनी हो चुकी है, कितने प्राइस पे लिस्ट हुई है, क्या प्राइस चल रहा है, ठीक है। यहाँ पे सेक्टर में जाओगे, सबसे बेस्ट चीज़ है दोस्तों सेक्टर की, बैंकिंग सेक्टर के अंदर entire banking sector, public bank कौन से हैं, प्राइवेट बैंक कौन से हैं, केमिकल सेक्टर में पेंट आ गया, फर्टिलाइज आ गया, ये सारे केमिकल सेक्टर में आ गए, ठीक है। क्रूड ऑयल में कौन कौन सी कंपनी है। अब जैसे देखिए आप अगर बैंकिंग सेक्टर में जाओगे ना तो पब्लिक बैंक पे जब आप क्लिक करोगे तो सारे बैंक आ जाएंगे जो पब्लिक बैंक हैं, ठीक है। सरकारी बैंक हैं जैसे Canara bank, bank of Baroda, state bank of India, कितनी मार्केट कैप है, क्या प्राइस चला हुआ है, क्या चेंजिंग है, टोटली यहाँ से आप ये सारी चीज़ें बैलेंस शीट होगा टोटली देख सकते हो हर एक। यानी कि अगर आप बारीकी से बैठोगे ना इस वेबसाइट को ओपन करके तो पूरी कंपनी का पूरा कच्चा चिट्ठा आप निकाल सकते हो, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है। हम वहाँ पर स्टडी पर्पज़ के लिए आपको बहुत सारे लेवल्स प्रोवाइड करते रहते हैं। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे जो लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, उस चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में दबा लीजिए घंटी के निशान को, ताकि आने वाली ऐसी ही मैं स्टॉक मार्केट से रिलेटेड प्रॉफिटेबल वीडियो आपको दिखती रहे और आप स्टॉक मार्केट को सीख सको। ऐसी ऐसी चीज़ें दोस्तों इस वीडियो में मैं इस चैनल पर आपको सिखाऊंगा जो कोई आपको पेड कोर्स लेने के बाद भी नहीं सिखाएगा। कोई भी आपके डाउट हैं, कमेंट हैं, कुछ भी है, किसकी किसी टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए तो मुझे आप कमेंट कर दीजिए वीडियो के नीचे, तो मैं उसी टॉपिक के ऊपर वीडियो लेकर आ जाऊंगा। कोई डाउट है, कुछ पूछना है, वो भी आप पूछ सकते हो। आज का वीडियो दोस्तों यहीं तक था। आशा करता हूँ कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा कि किसी भी कंपनी का कच्चा चिट्ठा कैसे निकाल कर देखें। अगर कुछ समझ में नहीं आया है तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं आपके डाउट क्लियर कर दूंगा। वीडियो को दोस्तों लाइक करना और शेयर ज़रूर करना। वीडियो को दोस्तों कम से कम एम है अब की बार हमारा एक हज़ार लाइक होने चाहिए दोस्तों। आप हर बार हमारी ये ख्वाहिश पूरी करते हो, अब की बार भी कर देना और कमेंट करके ज़रूर जाना कैसी आपको वीडियो लगी। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को दोस्तों शेयर जरूर करना ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक ये वीडियो आसानी से पहुंच जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।